क हेलो एवरिवन वेलकम टोबीकस केमेस्ट्री चली स्टार्ट करते हैं 12 और में डीएस लेवल के लिए सफेस क्यमेस्ट्री योकि बैसिक लेवल सब्ढ़ है न सकेशेकर पड़ा है अब अपन उनका डिफ्रेंश करते हैं जो चुछे पने पड़ी उन्हीं को थोड़ा अपन और डिफ्रेंशियेट करते हैं पहला पॉइंट आ रहा है होमोजीनिस के अंदर होते हैं यहां मैंने आपको बताया है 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 यहां मैंने आपको बताया था है है डिफ्रेंशियेट के लिए सेकंड पॉइंट यहां आ रहा है रिएक्शन अकर इंदर लिक्विड और गैस फैज यहां जो रिक्षन होती है वो किस फैज में होती है यह बाद ध्यां में रखेगा ठीक है क्योंकि यहां जनरली अपन सॉलिड को कंसिडर नहीं करते हैं होमो लिक्विड फैज में मिलेंगे इसका रिजन भी अपना आगी देखने वाले है क्यों ठीक है नेक्स्ट हेट्रोजीनियस में सेकंड पर रहा है रिक्षन डज नोट अकर इन गैसे और लिक्विड फैज ठीक है बट अकर इन सर्फेस ऑफ सॉलिड कैटलिस्ट सही है बात क्य जो ए आपनी अफेमेटल थी वो अपनी ले थी उस एफेमेटल पर रियाके नाय्ट अफेल अप नायूरा हो रही थी तो जो डेटसन हो रही थी यो किस पर हो रही थी सषव को इलीक्विड कैटलिस्ट का सट ब्रीकरिशक के श्रफेस का कि युश। है ना कि किक parchment can a अ reaction does not depend on the surface does not depend on the surface of the catalyst ठीक है यह बाद ध्यान में रखेगा कि यहाँ जो rate of the reaction है वो कभी भी catalyst के surface पर depend नहीं करती है कि catalyst के surface है क्या है क्यों क्यों क्योंकि यह यह तो आपन catalyst क्या ले रहे हैं इसलिए उसकी जो सर्फेस होती है ठीक है परिवासित सतय परस्ट उसकी होती है क्योंकि उसकी सही सेब भी होती है ठीक है solid की लेकिन liquid और gases molecules के अपने उनकी shape defined नहीं कर पाते हैं उनकी surface को डिपाइन नहीं कर पाते है ठीक है तो इस वज़े से जो rate of reaction वो depend नहीं करती है catalyst की surface पर लेकिन हम है जो heterogeneous है उसके अंदर क्या होगा the rate of the reaction is proportional to the surface area of catalyst ठीक है यहाँ खुएन आजो rate of reaction वो किसके proportional होती है जो आप catalyst में ले रहे हैं उसकी surface के क्यों क्योंकि यहाँ catalyst का solid है solid किसे जो surface होगी एक परवारशे से surface होगी तो जितना ज़्यादा solid की surface होगी जितने ज्यादा बड़ी surface की solid होगी उतने ज्यादा rate of reaction होगी उतने की क्या करेंग है से वहाँ से और फोगा में बाप क्या होगा तों जरूरी है कि जो सोऔर सपसर पहल का inspalus तो आपके क्या होगी रेट होगी किसमें heterogeneous catalyst के अंदर, next point आपन बढ़ते हैं, the catalyst dissolve into the gas phase or solution, ठीक है, यह point सही homogenous में हो, क्यों कियो, क्यों कियो, क्यों किया जो catalyst किसमें dissolve हो रहागा, gas में होता है, solution phase, मतलब aqueous azale phase, ठीक है, या फिर liquid को हूँ, यह की बात है, लेकिन यहाँ क्या है, the catalyst does not dissolve in the reacting mixture, reacting mixture, मतलब जो भी आपके reactant है, जो किरियाकारक है, या तो वो liquid होगी, या फिर वो gases होगी, किसमें heterogeneous में, जबकि catalyst कैसा होगा, solid होगा, तो यहाँ phase थोड़ी ना match कर रही है, ठीक है, liquid-liquid भी बहुत अच्छे से mix होते हैं, लेकिन, solid और gases आपस में नहीं होती है, नहीं solid-liquid आपस में नहीं होते हैं, तभी यह लिखा गया है, catalyst does not dissolve in the reacting mixture, जबकि यहाँ क्या था, catalyst भी same phase में होता है, या तो gas ये phase में होगा, तो अपने को reactant भी gas phase में लेना पड़ ठीक है, तो gas gases आपस में बहुत अच्छे से mix होती है, बहुत अच्छे उनमें collision होती है, बहुत ज्यादा reactivity होती है, बहुत ज्यादा reaction फास्टर भी होती है, तभी next point है, अब आपन देखते है, catalyst cannot be easily separated from the product or reaction, क्यों, यहाँ से आप catalyst को इतनी आसानी से क्या कर सकते हो, उस reaction से separate अलग नहीं कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि यही तो है कि आसानी से dissolve हो जाते हैं, क्योंकि अगर आपने catalyst gas लिया, और आपका जो reactant है, क्रियाकारा को भी gas phase में तो बहुत अच्छी से में, उनकी mixing हो जाएगी, तो जो mixing हो जाएगी, तो उनको आप, वहां से अगर आपको फिर separate करने के लिए आपको बाहर से कुछ ना कुछ आपर कुछ physical properties करने पड़ते हैं, कुछ physical घटनाएं, phenomenon करना पड़ते हैं, तभी आपका catalyst वहां से separate होता है, किस condition में, होमोजीनिस में, क्यों, क्योंकि अगर catalyst gas लिया, तो reactant भी gas हो, और gases gases आपस में, बहुत अच्छी से mix होती है, क्योंकि यहां क्या है, यहां mixing है, देखे, इस fourth point में बनिये तो पड़ते हैं, कि catalyst और reactant जो mixture है, जो reacting molecule है, क्रियाकारक और जो उत्प्रेयरक हो आपस में इतने अच्छे mix नहीं हो पाते हैं, तो इस वज़े से जो fifth point आप आपसाने से बन लेख सकते हैं, catalyst can not be easily separated, sorry, catalyst can be easily separated from reacting products, आप reacting products से catalyst को आसाने से separate कर सकते हैं, क्योंकि इस fourth point के one वर प्रक्षी雨 म이스 इंहारेम मिख्रैश अलग कर सकते असाने से नेक्सद आफा फास्ट्रume को सब्सक्रें सूक PT यह फास्टर प्रसेक क्या कि पॉस्टर पॉसस कि वह फास्टर सरेसी ये इने से खेंड हैं क्यों कि क्योंकि दूनों जब कि यहां क्या है इतनी एची mixing नहीं हो पाती है ठीक है तो mixing नहीं हो पाती तो टकर ही नहीं होंगी molecules में आपस में reacting reactant या किरियाकारक और जो catalyst के जो molecule होंगे किरियाकारक और उत्प्रेरक के जो molecules होंगे उनमें इतनी एची टकर नहीं हो पाती है तो rate of reaction क्या होती है होती है slower than homogeneous के compare में reaction slow होती है το यह कुछ points थे जो वहुक्त कर्ते हैं differentiate करते हैं आप में करते हैं। फिर को थिक है अब हुआ नेक्स मूब करते हैं थे थे खाइंस की तरप और उन्हीं की जो फेनोमेन होती है re-catalysis की जो फेनोमेन होती है यही बाइकर टलाइस कि और द्यान में रखेगा एंजयां जरनी अपनी बोडी में नेडिये होती है थीए जरे नेक्ष्ट करते हैं बात अपन एँजयां के और क्या अपर परोपरीटी एंजयां फ्रोटीन मास explorative, तक वहो ज ज़यादा है ठीक का उनका नुबाहर होता है ह ben और मेमास अनुबाहर भोग ज्यादा होता है और यह क्या करता है और क्या क्वर्मेशन करते हैं वाटर की प्र dish में या कि water के solution में किसका formation करते हैं कोलाइड का ठीक है यह बात ध्यान में रखेंगा अपना नेक्स्ट जो टॉपिक होगा नेक्स्ट इसमें क्या था एंजाइम्स में यह क्या होते हैं complex nitrogenous organic होते हैं ठीक है जनरली मैंने बोल दिया प्रोटीन है तो प्रोटीन में क्या है एमिनो एसी तो क्या एंजाइम्स है और एमिनो एसी अमीन वर्ड आगा है महां में तो नाइट्रोजन प्रजेंट आइसी वज़े से लिखा गया है complex nitrogenous organic compounds होते हैं which produced by living plants and animals जो कि क्या हो जिवित पादप कोशिगाओं और जन्तों से अपने क्या होते हैं ठीक है तो complex होते हैं एक जड़ल योगिक होते हैं nitrogenous organic compound होते हैं carbon nitrogen से मिलेवे योगिक होते हैं ध्यान में रखेगा ठीक है तो एंजाइम्स के जिनरली अपनी बोड़ी में बहुत जादा नीड होती है इसी वज़े से इसी वज़े से क्या होती है इनको अपन बायो केमिकल केटलिस्ट अपन बोलते हैं या बायो केमिकल एंजा और जाता फास्टर हो जाती है तो से करें सी ट्वल्वर एस तो 11डुर इसका हैसका फॉल्फ है अपने होते हैं प्राप्ट होते हैं ठीक है लेकिन यह पस story awake केंगर यहांส इनजाइम होता है यह विषिष्ट अभी के लिए हैं एक विषिष्ट enzyme होता है ऐसा नहीं इस रगिवी कही पीक ही थे नहीं होता है यह सिर्फ एक अ़िश्ञ के लिए एक ही किस reaction में काम आ रहा है, second example आ रहा है, conversion of glucose to ethyl alcohol, glucose से ethyl alcohol, इस glucose से जब अपन ethyl alcohol बनाएंगे, साथ में carbon dioxide भी produce होती है, तो उसके लिए enzyme लिया रहाता है, zymase enzyme, zymase enzyme काम में लिया रहाता है, ये enzyme specific है, जो क्या काम करता है, glucose को ethyl alcohol में convert करता है, तो आप से question पूछा जा सकता है कि zymase enzyme क्या वर्क करता है, तो आप कहोंगे glucose से ethyl alcohol बनाने में काम में आता है, या फिर आप से question इस तरह पूछा जाए कि glucose से ethyl alcohol बनाने में किस enzyme का यूज़ कहा जाता है, तो आप क्या कहोंगे, zymase enzyme, तो दोन तरीके से question put किया जा सकता है, तो ये बात अपने को लिए र तो नस्टू, ठीक है, कुछ स्टैप की क्या होती है, इसकी structure होती है, थोड़ा structure अगर अपन रोग करें, तो नस्टू, यहाँ पर कार्बोनेल compound की form होती है, और ये नस्टू, ठीक है, तो एक तरीके से मैं कह सकता हूँ, असिटोन का ही कहा एक सबस्टूइंट है, असिटो यूर, अज्यूर्ग यूर्या का जब हैडलासस किया जाता है, तो अपने को अमोनिया और इसाइपक यू तू करने में काम आता है, या फिरफीर पूच इसटने पड़ेगी तो अपनों कहीग है यूरी ऐसे हैं पाल्स जो रजए उसके लिए अपने वो जुट पढ़ती है जैजर के अपने व्जविज क्या होती हैं अब बात करते हैं कि अपने पढने वाला है उपतने पड़ने वाला वह अभी पर डिसकर आफ नहीं मूंद तो पहला प्रोपेट एर इसका एफिसींसी यह निदक्ष ता कितना दक्ष है एंजाइम काम करने में कितना सक्षम है यह रहाइली एफिसेंट के लिए बहुत जादा सक्षम होते हैं बहुत जादा दक्ष होते हैं काम करने में यह रियक्शन की रेट को 10 to the power 10 to the power 20 times increase कर देते हैं यह यह दसकी पावर 8 से लेकर 10 की पावर 20 time 20 गुणा increase कर देते हैं एक रियक्शन की रिट को जनरली मैंने बोला एंजाइम सिर्फ हमारे बोडी में वर्क करते हैं living cells में वर्क करते हैं living organisms में वर्क करते हैं ठीक है तो अगर अगर एंजाइम हमारे बोडी में नहीं हो तो जो भी मील जो भी खाना अपन खाते हैं वो पचास साल तक अपना system में वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता है human body उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी 50 years तक किसकी absence में एंजाइम है एंजाइम हमारे बोडी में नहीं है तो जो भी अपन rotten meal यह भी खाना खाते हैं वो पचास साल तक डाइजेस्ट नहीं होता अगर एंजाइम नहीं हो तो एंजाइम देख लेंजिए उस खाना पचाने की या खाने को डाइजेस्ट करने की प्रोसेस को 10 तो इंक्रीज कर देती है आई बास समझ भी तो डाइजिशन में बहुत जादा इंपोर्टन रोल है एंजाइम का सेकंड आता है इस्पेसिटी ठीक है यह विशिष्टा की बाद आती है इच एंजाइम केटलाइस केटलिस्ट सोरी इच एंजाइम केटलिस्ट अल्ली वन केमिकल यह प्रतेक जो एंजाइम केटलेस्ट होगा वह सरफ एक ही केमिकल डिफून के लिए वैलेड होता है यहै मेरे पहले पताए था तब हिसको इसको इत् 31 एक ही डू ही केमिकल डिक्शन में बार्क करेगगा फैर्ड है स्मॉल कवांटटी इसका मतलब है कि अगर आपने एंज और दोबिक होते हैं लगातार बनते हैं काम में उन्हें ग्धाने हैं ऐसी इस एच कि अगर आपने थोड़ा भी आने के बाद केंगी पर वे मैंग स्कृतर म thriv या कोई भी एंजाइम है वो हमारी human body के अंदर किस condition पर बहुत अच्छा वर्क करता है बहुत faster rate of reaction शूप करता है तो वो condition है जो temperature हो 37 degrees Celsius ठीक है और हमारी body की pH क्या हो 7.4 हो लगभग थोड़ी इसी basic हो या इनकाउं जब neutral condition हो तब enzymes बहुत अच्छा वर्क करते हैं ना तो ज्यादा ऐसेडिक हो ना ही ज्यादा बैसिक हो pH क्या हो 7.4 के सम्थिंग हो तब हमारी जो बोड़ी हो एंजाइम को बहुत अच्छा वर्क करते हैं वहाँ पर उस condition में ठीक है तो यह कुछ जनरल प्रपर इस थी एंजाइम की पढ़ते होते हैं एंजाइम के अंदर कुछ cavities होती हैं या कुछ खाली जगह होती है ठीक है उन खाली जगह में क्या होता है कुछ specific groups present होते हैं जैसे एनश्टू ग्रूप, कार्बोकसले ग्रूप, एमिनो ग्रूप, कार्बोकसले ग्रूप, थैयो ग्रूप और अलकोहल ग्रूप, या है ड़ोगसे में या कुछ ऐसे वहां पर प्रुजेंट होते हैं लुग में औहों प्कार कहों चुनकिता कि कोई भी सबस्ट्रेट defrost करीकर लोगया नहीं सबस्तरेट लिवाकर से जो आपने voice serengym जो खाली केविति रखता है鄉 आक्रती की होग सागquela कि रखता है व हो एक किसी और एंजम के लिए ओती है प्सक्राइब कोई शांग हो सकता है तो भी खाली जगे हो ठेक्षिंच कोहिए शेंख में और पतileri के या फिक district तो और खाली चाहिन स्पेस्ट होता होता है किसी specific reactant या विकारक के लिए ही वह होता है ताकि वह विकारक आकर उस enzyme से जुड़ जाए उस जगह पर आकर उसको fit कर दे एकदम ठीक है यह बात अपने उध्यान में रखनी है तो यह enzyme में जो क्या कर रहा है कि इसमें क्या cavities है यह अब यह cavity खाली जगह यह complete enzyme नहीं है ठीक है यह enzyme substrate complex बन जाता है देखेगा अब यह जो पूरा जो आपका enzyme है क्या है complete हो चुका है अब यह enzyme क्या है इसकी जो cavity तो फिट एक substrate आया और उसमें इसमें fit हो गया इस तरीके से ठीक है next step में क्या होता है यह fit होने के बाद enzyme मैंने बोला कि catalyst T तो है एक तरीके का तो enzyme करेगा न इस वाफिस मिल जाता है क्योंकि enzyme जैसे catalyst है ठीक है तो जैसा आप काम में लोगें वैसा आपको product के साथ मिल जाएगा जो अपन catalyst में पढ़ते आ रहे हैं पीछी process यहां पर है बस फरक इतना है एक biological catalyst है जो हमारी human body में work करता है इसलिए अपन इसको biological catalyst के नाम से आपन जानते अब यहां पर जो process अपन नहीं किया उसी के बारे में हमाने यहां पर लिखा हुआ है they are active site or centers on the surface of enzyme particles ठीक है तो यह लिखा है अब कर रहा है वह के वीटीज ही क्या होती है सकीरिये के अंदर होती है मतलब सबस्टेट किरियाकार के साथ अभी किरिया करने के लिए सकीरिये होती है active रहती है ताकि कोई अब करां आक्टिव गुरुप्स और क्या रखती है उन गुहाओं में क्या होते है active groups होते है सकीरिये समोह होते हैं वो एक्च्छिल में गुहा क्या रिक्ट करें गुआ तो कुछ नहीं रिक्ट कर सकती है लेकिन आपको यह खाली स्पेस दिख रहा है यहां पर इस लेकिन इन प्रक्रेस्टेस्टेंटॉत है ले इंडुस्रोलित होते हैं उफसेट की साथ लिए इंड्योग्रोप करता थे वागत बात यह थिक ध्यान में रखेगा है तो यह एंजाइम पर यह ग्रूप्स प्ररजेंट होते है कुछ एक्टइव ग्रूप सकाने अक्टेव ग्रूप से इन स हुझ गुहाओं यहां विद्धमाय रहते है नेयक्स्ट मोंट आता दा रेक्टेशन सब्सक्राइब कर रहा है यह वह कॉंपलिमेंटरी शेप रखता है यह तरह से इनके सिमिलर रखता है यहाँ पर आकर चुन हो जाए कॉंप्लिमेंटर शेप टू फिट इन्टो दीज कैविटीज जस्ट लाइक की फिट इन्टो एलोग आपने देखा होगा लोग है दर में अपने पास लोग होते हैं तो लोग के लिए जो भी की होती है चाबियां होती है वह इक डिफाइनेट शेप की होती है ताकि की जैसे उस लोग के अंदर जाए एकदम फिट रहे और ब्लोग ऑपन या क्लोज हो जाए तो वह एक एक लोग के लिए एक ही स्पेसिफिक की होती है यह आपने जानते हैं ठीक ऐसा तो नहीं है कि एक लोग के लिए पांच-पांच लग-लग कीज है ठीक है तो वही बात यहां पर ह इस specific enzyme की जो cavity है उसके लिए specific substrate ही होगा जो यहां पर आकर आसाने से एक fit हो सके किस तरीके से जैसे एक लोग के अंदर की fit होती है उसी तरीके से तो यह थी इसकी mechanism of enzyme catalysis की यहां पर enzyme खतम होता है जो भी enzyme की आपने बुक से आप पढ़ सकते हो सारे करवाने की नहीं है ज्याद को याद करने पढ़ेंगे कि किस enzyme की कहा क्या यूज होता है ठीक है यह बाद हमें रखेंगा नेक्स्ट दो टोपिक्स अपने क्लियर हो चुके हैं अपने एड्जॉप्शन पढ़ लिया एंजैम्स पढ़ लिया और लास्ट अपना बचा है कोलोड कल से अपने कोलोड से स्टार्ट करेंगे ठीक है तब तक के लिए धन अपने वाद